आज मैं आपके साथ खरबूजे की एक ऐसी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जिसे आपने पहले कभी नहीं बनाया होगा। ना ही यह फालूदा है, ना ही यह milkshake है, ना ही यह आइसक्रीम है। यह है खरबूजे की शरबत की रेसिपी जो गर्मियों में आपको बहुत ही ज़्यादा ठंडक देगी और पीने में तो यह आपको बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यम्मी लगने वाला है। तो चलिए बिना कोई देरी के रेसिपी शुरू करते हैं। खरबूजे का ठंडा ठंडा शरबत बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पे एक खरबूजा। खरबूजे को अभी हम बीच में से इसे कट कर लेंगे ताकि इसमें का जो पल्प है उसे हमें निकालना है। तो खरबूजे को ऐसे बीच में से मैंने कट कर लिया है। अब इसका जो बीज है उसे हमें निकाल लेना है क्योंकि बीज हम यूज़ नहीं करेंगे। तो एक चम्मच की मदद से आप इसके जो बीज वाला पोर्शन है वो निकाल लें। खरबूजा जो है अभी मार्केट में बहुत ही ज़्यादा भर भर के मिल रहा है, तो इसका एक रेसिपी आप अपने घर में ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। यहाँ पे खरबूजे का जो बीज है वो मैंने एक में से ऐसे निकाल लिया है। इसी तरह दूसरे वाले खरबूजे में से भी हम बीज निकाल लेंगे। यहाँ पे खरबूजे का बीज हम साइड में रख देंगे और इसका जो पल्प है उसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे क्योंकि अभी हम पल्प का यूज़ करने वाले हैं। खरबूजे के बीज को आप फेंके नहीं, उसे धोकर अच्छी तरीके से सुखा लें। उसे कभी मिठाई उठाई बनाने में आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने खरबूजे का सारा पल्प जो है वो निकाल लिया है, ये आप देख सकते हैं। तो अभी हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। तो खरबूजे के पल्प को ग्राइंड करने के लिए अभी हम यहाँ पे एक जार ले लेंगे। उस जार में हम सारे निकाले हुए खरबूजे के पल्प को डाल देंगे। अभी खरबूजा जो है ये काफ़ी ज़्यादा मीठा है। अगर आपका खरबूजा जो है मीठा नहीं है तो उसे भी आप यूज कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आपका खरबूजा जो है वो मीठा ही निकले, क्योंकि अभी हम इसमें बहुत सारी चीज़ें डालेंगे। जार का ढक्कन लगा करके हमें सारे खरबूजे को जूस के जैसा तैयार कर लेना है। यहाँ पे मैंने सारे खरबूजे को पीस लिया है, बिल्कुल ही बारीक मतलब पिसा हुआ है। अच्छी तरीके से जूस जो है इसका बन के रेडी है। अगर इसमें छोटे छोटे चंक्स हैं तो उसे रहने दें, जब इसे हम पियेंगे तो हमें अच्छा लगेगा। तो इसे हम साइड में रख देते हैं। यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया है। अभी हम इसमें एक चम्मच Sabja seeds डाल देंगे, इसे चिया सीड्स भी कहते हैं। नेक्स्ट हम इसमें आधा कप से थोड़ा कम पानी डालेंगे। जैसे ही हम इसमें पानी डालेंगे यह अपनी साइज से डबल हो जाता है। तो पानी जो है आप इसका मतलब एक चम्मच हमने लिया है तो तीन चार चम्मच आप पानी इसमें डाल सकते हैं। ये आप देख सकते हैं ये फूल रहा है। तो अभी हम इसे साइड में रख देते हैं, बाकी की सारी चीज़ें तैयार कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे एक बड़े बर्तन में काफ़ी सारा पानी लिया है। पानी को हमें अच्छी तरीके से बॉईल कर लेना है। यहाँ पे मैंने दो से तीन बड़े चम्मच साबूदाना लिया है। साबूदाना को मैंने सोक करके लिया हुआ है। अभी हम साबूदाना को अच्छी तरीके से पका लेंगे। साबूदाना को हमें तब तक पकाना है जब तक कि यह ट्रांसपेरेंट ना दिखने लग जाए, तब तक हमें इसे पकाना है। तो गैस का फ्लेम हाई रखें और इसे पाँच से दस मिनट लगेंगे पकाने में। तो दस मिनट तक आप इसे ऐसे अच्छी तरीके से पकने दें। अगर आप साबूदाना सोक करके नहीं पका रहे हैं तो आपको साबूदाना जो है पकाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इसलिए साबूदाना को पहले सोक कर लें, उसके बाद ही इसे पकाएं, जिसे आपको पकाने में सिर्फ दस मिनट ही लगेंगे।
तो यहाँ पे साबूदाना को पकते हुए दस मिनट हो गया है और ये अच्छी तरीके से पक गया है। तो गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे छान कर अलग कर लेंगे। साबूदाना को छानने के लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी में एक छन्नी लिया है, बड़ा सा स्ट्रेनर जिसे कहते हैं। अब हम उसमें सारे पानी को डाल देंगे, जिससे कि हमारा जो साबूदाना है वो छन के अलग रह जाएगा और इसका पानी जो है वो अलग ही रह जाएगा। तो साबूदाना भी रेडी है, इसे हम साइड में रखते हैं, बाकी की सारी चीज़ें तैयार कर लेते हैं। तो मैंने वापस से यहाँ पे एक बाउल लिया है, एक चम्मच उसमें मैंने भर के Custered powder लिया है, यह वनीला फ्लेवर का है। तो अभी हम इसमें थोड़ा सा दूध डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। Custered powder को मिलाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब हम इसमें दूध में डालेंगे तो ये बहुत ही जल्दी जम जाते हैं, इसलिए मैंने इसे पहले ही तैयार करके रेडी कर लिया है। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई लिया है, उसमें तीन से चार बड़े कप मैंने यहाँ पे दूध लिया है। दूध जो है फुल क्रीम दूध है, इसमें का मलाई मैंने नहीं निकाला है। दूध को हमें कंटिन्यू ऐसे चलाते रहना है जब तक कि दूध में अच्छा सा उबाल ना आ जाए तब तक हमें इसे चलाना है। तो गैस का फ्लेम हाई कर दें और दूध को अच्छी तरीके से उबाल लें। जैसे ही दूध में उबाल आ जाएगा हम इसमें बाकी की सारी चीज़ें ऐड कर देंगे। गर्मियों में ठंडा ठंडा शरबत हर किसी को पीना पसंद होता है, तो खरबूजे का जो शरबत है वो पीने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी और टेस्टी लगता है। बच्चे हों या बूढ़े, हर किसी को यह बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो यहाँ पे दूध में उबाल आ गया है, तो सबसे पहले हम इसमें Condense milk डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे घर पे बनाया हुआ था तो मैं इसे डाल रही हूँ। Condense milk की जगह पे आप शुगर का भी यूज कर सकते हैं, एक कप भर के आप चीनी यूज कर सकते हैं, जिससे आपका शरबत जो है वो बहुत ही अच्छा मीठा हो जाएगा। तो यहाँ पे Condense milk को हमें अच्छी तरीके से मिला लेना है। Condense milk की वजह से हमारा जो शरबत है वो बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगेगा, इसके लिए मैंने यहाँ पे Condense milk का यूज किया है। Condense milk आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। अब हम इसमें Custered powder डालेंगे जो हमने पहले से तैयार करके रखा हुआ है। तो थोड़ा थोड़ा करके ऐसे Custered powder डालते जाएंगे और इसे कंटिन्यू ऐसे चलाते रहेंगे। जैसे जैसे आप Custered powder डालेंगे आपका जो दूध है वो गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, जिसमें मैंने काजू, बादाम, पिस्ता को ऐसे चॉप करके डाला हुआ है। आपको जो ड्राई फ्रूट्स खाना पसंद है आप वो यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दूध जो है पहले से काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो गया है और इसे हमें ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, बस दो से तीन मिनट ही पकाना है Custered powder डालने के बाद। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम ऑफ कर दें और इसे गैस पर से उतार के हम बाकी की सारी इसमें चीज़ें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे जो दूध है वो काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा खरबूजे का जूस। हमने जो जूस तैयार करके रखा हुआ है वो उसे डाल देंगे। जूस डालने के बाद हमारा जो दूध है वो काफ़ी ज़्यादा और गाढ़ा हो गया है और इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। उसके बाद हमने जो Sabja seeds भिगो के रखा हुआ है उसे डाल देंगे।
साथ ही हम इसके डाल देंगे sabudana जो हमने बना करके तैयार किया हुआ है उसे भी डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को हमें बहुत ही अच्छी तरीके से मिला लेना है। मिलाने के बाद हम इसे फ्रिज में डाल देंगे। जब यह ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो यहाँ पे सारे शरबत को मैंने एक बड़े बर्तन में निकाल लिया है। अब हम इसे फ्रीजर में डाल देंगे ताकि यह अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए। तो यहाँ पे शरबत जो है हमारा ठंडा हो गया है। सर्व करने के लिए एक ग्लास लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे खरबूजे का जो आधा वाला टुकड़ा था उसमें मैंने इसे सर्व किया है, जिसे हमें थोड़ा सा ट्रेडिशनल टाइप का लगेगा। इसके ऊपर से थोड़ा सा बारीक चॉप किया हुआ पिस्ता डाल देंगे, जिसे यह देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा। ठंडे ठंडे खरबूजे के शरबत की रेसिपी हमारी बनके बिल्कुल ही रेडी है। तो कैसी लगी आज की हमारी यह खरबूजे के शरबत की रेसिपी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि वीडियो बनाने में मेहनत लगती है। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.